Hey everyone, welcome to my YouTube channel. आज मैं आपके साथ एक ब्रेड पकोड़े की recipe शेयर कर रही हूँ। ये बहुत ही सिंपल और क्विक बनने वाला bread pakoda है क्योंकि इसमें हम कोई भी आलू की फिलिंग नहीं डाल रहे हैं। आप इसे इवनिंग स्नैक की तरह भी खा सकते हैं। तो इस ब्रेड पकोड़े को बनाने के लिए एक ब्रेड को आप ट्रायंगल शेप में कट कर लीजिए। अब यहाँ पे मैंने एक बड़े बोल में एक कटोरी बेसन ले लिया है, एक मीडियम प्याज स्लाइस किया है, थोड़ा सा हरा धनिया और एक हरी मिर्ची ले ली है। अब हम बेसन में एक चुटकी हल्दी डालेंगे, थोड़ा सा red chilli powder, थोड़ा सा सॉल्ट डालेंगे और पानी डालकर एक इसका बैटर बना लेंगे। बैटर बनाने के बाद आप इसमें स्लाइस किया हुआ onion, धनिया और मिर्ची डालकर अच्छे से मिक्स कर लीजिए। सबको अच्छे से मिक्स करने के बाद एक पकोड़े की कंसिस्टेंसी जैसा बैटर तैयार कर लीजिए और एक गैस पर तेल गरम होने के लिए रख दीजिए। तो अब तैयार बैटर में हमें ब्रेड स्लाइसेस को अच्छे से डिप करना है और इसे तेल में डालकर deep frying करना है। ब्रेड स्लाइस को अच्छे से बैटर में कोट कर लीजिए और एक्सेस बैटर निकाल के इसे तेल में डालकर हमें deep frying करना है जब तक ये गोल्डन ब्राउन कलर का नहीं हो जाता। दोनों साइड अच्छे से गोल्डन ब्राउन होने के बाद आप इसे एक किचन टाल या टिश्यू पेपर पे निकाल लीजिए। तो ये लीजिए आपका quick and simple bread pakora बनके तैयार है। इसे आप अपनी मनपसंद चटनी या केचप के साथ सर्व कीजिए। Thanks for watching. Subscribe कीजिए मेरे चैनल को to get best home remedies and food recipe.